hello students, आज हम देखेंगे कक्षा ट्वेल्थ की एक्सरसाइज नंबर 5.4। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है e की power x upon sine x। हम इसको सपोज कर लेते हैं let y equal to e की पावर x sin x। हम यहाँ लिखेंगे differentiating with respect to x, तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका dy by d x equal to d upon d x e की power x upon sine x। अब चूंकि ये दिख रहा है ई की पावर ई की power x upon sine x, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें डिवीजन फार्मूला लगाना पड़ेगा। डिवीजन फार्मूला क्या कहता है, d upon d x u upon v equal to लिखें तो पहले क्या हो जाएगा v का स्क्वायर, फिर v d by d x of u minus u d by d x of v। कहने का अर्थ यह है कि फर्स्ट क्या होगा, second function sine x d by d x of first function minus first function d by d x of second function upon second function का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर साइन एक्स का क्या होगा, साइन एक्स का कुछ करना नहीं, साइन एक्स ही रहेगा, लेकिन ई एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होगा, ई एक्स का। चूंकि हम जानते हैं d by d x of e की पावर एक्स इक्वल टू हमेशा क्या होता है, ई की पावर एक्स। इसी तरीके से यहाँ क्या हो जाएगा, ई की पावर एक्स, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होगा, कॉस एक्स। चूंकि ये भी हमें फार्मूला लर्न करना होगा, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, साइन एक्स होता है। पिछली कई वीडियो में मैं ये बात आपको बार बार बता चुका हूँ। साइन एक्स का ये क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, ई की पावर एक्स कॉमन लेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका sine x minus cos x upon sine x का होल स्क्वायर। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। हम चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं d y by d x equal to e की power x sine x minus cos x upon sine square x. इससे ज़्यादा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। यह हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हमें चाहिए कि हम एकाग्रता के साथ मन लगाकर पढ़ें। पहले कहा जाता था काक चेष्टा बकोधान ध्यानम स्वान निद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम। कहने का अर्थ यह है कि कौए के समान आप में चेष्टा होना चाहिए। जिस तरीके से कौआ क्या करता है, हड्डी में से भी मांस को निकाल लेता है, और बगुले के समान आप में ध्यान, कुत्ते के समान नींद, और कम खाना चाहिए जिससे ज़्यादा नींद ना आए, और घर की चिंताओं से मुक्त होना चाहिए। ये विद्यार्थियों के लक्षण होते हैं। हम देखते हैं अगला question, y equal to e की पावर साइन इनवर्स एक्स। हमें क्या करना है, इसका डिफरेंशिएशन करना है। तो हम क्या लिखेंगे, differentiating with respect to x। तो ये क्या हो जाएगा, d y by d x equal to D upon d x e की पावर साइन इनवर्स एक्स। यहाँ पर e की पावर x का डिफरेंशिएशन अब भी होता है e की पावर x होता है, तो ये क्या हो जाएगा e की पावर साइन इनवर्स x। अब क्या करेंगे, इस फंक्शन का करेंगे d by d x of sine inverse x. तो हम याद रखेंगे कि d by d x of sine inverse x, तो साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है one upon under root one minus x square. तो ये सिंपली क्या हो जाएगा e की power sine inverse x into one upon under root one minus x square. ये क्या आ गया d y by d x. तो d y by d x equal to हमारे पास आ गया e की power sine inverse x upon under root one minus x square. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। इसी तरीके से हमारे पास एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, e की पावर एक्स क्यूब। अगर हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, differentiating with respect to x, अर्थात x के सापेक्ष avkalan करने पर d y by d x d upon d x e की पावर क्या है एक्स क्यूब, ई की पावर x का डिफरेंशिएशन तो ई की पावर x होगा, तो ई की पावर एक्स क्यूब हो गया, और यहाँ क्या आएगा d by d x of x cube. तो एक्स क्यूब का क्या होता है आप जानते ही हैं, ई की पावर एक्स क्यूब, और इसका क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे फाइनली आपके पास d by d x equal to क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर ई की पावर एक्स क्यूब। मैं आपको बता रहा था कि पुराने ग्रंथों में लिखा है काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निद्रा तथैव च अल्पहारी गृहत्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। ठीक है, लेकिन आज के युग में ये पांचों जो है चीजें संभव नहीं है। ना तो आप गृह का त्याग कर सकते हैं, ना आप कम खा सकते हैं, ना एकाग्रता बची है और ना ही ये सब। लेकिन क्या कर सकते हैं, सबसे पहली चीज़ ये है, आज के स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उनके पास समय अभाव है और ज़्यादातर समय उनका मोबाइल में खर्च होता है। तो चाहिए कि मोबाइल को दूरी बना, मोबाइल से दूरी बनाएं और जितना हो सके हम मोबाइल का उपयोग कम से कम करें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है y equal to sine tan inverse e की पावर x। हमें इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो हम वही लिखेंगे differentiating with respect to x, x के सापेक्ष avkalan करने पर, तो d by by d x sine, ये क्या हो गया टेन इनवर्स ई की पावर x। अब क्या होगा, ये साइन है तो साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है कॉस, तो ये हो जाएगा कॉस टेन इनवर्स ई की पावर x, और यहाँ हम लिखेंगे d by d x of tan inverse e की पावर x। तो अगले स्टेप में ये क्या होगा कॉस टेन इनवर्स ई की पावर x। अब चूंकि टेन इनवर्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, तो d by by d x tan inverse x equal to होता है one upon one plus x square. तो ये क्या हो जाएगा One upon one plus e x का होल स्क्वायर, और यहाँ का क्या करेंगे d by d x of e x. तो फाइनली हमारे पास मिलेगा कॉस टेन इनवर्स ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, ई की पावर एक्स, और ये हो जाएगा वन प्लस ई की पावर टू एक्स। इसको हम अरेंज करके लिख देंगे ई की power x cos tan inverse e की पावर एक्स और वन प्लस ई की power two x d y by d x. तो ये क्या हो गया, बिल्कुल आसान तरीके से इसका डिफरेंशिएशन हमने कर लिया। इसी तरीके से हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है y equal to log cos e की पावर x। अब इस log cos e की पावर x का हम डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, d y by d x d upon d x log cos e की पावर x। क्योंकि हम जानते हैं कि log x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, log x का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स। तो वन log x के बाद में यहाँ क्या लिखा हुआ है, cos e की पावर x, तो log के बाद क्या लिखा है, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन cos e की पावर x, और यहाँ हम लिखेंगे d by d x of cos e की पावर x। चूंकि हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं cos x का डिफरेंशिएशन होता है माइनस का साइन x, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वन अपॉन cos e की पावर x माइनस का साइन e की पावर x और साथ में आएगा d by d x of e की पावर x। e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x ही होता है, यहाँ पे साइन e की power x upon cos e की पावर x और e की पावर x का डिफरेंशिएशन क्या होगा, e की पावर x। इसको हम अरेंज करके लिख देंगे और साइन अपॉन कॉस चूंकि टेन होता है तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस ई की पावर x टेन ई की power x d y by d x. तो मैं आपको ये बता रहा था कि अगर आज के समय पे हम स्टूडेंट हैं, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आप मोबाइल का उपयोग ना करें, मोबाइल का उपयोग करें लेकिन लिमिटेड करें। आप अपने डाटा को ज़्यादातर समय बंद रखें, ये नहीं कि किसी का मैसेज आया नहीं, सामने वाला व्यक्ति फालतू बैठा हुआ है और आपको तत्काल में जवाब देने बैठ गए कि हाय, और आपने यहाँ से लिखा हेलो, और वो आपसे पूछ रहा है आप क्या कर रहे हैं, बोले हम, हम ये कर रहे हैं, हम पढ़ाई कर रहे हैं, और वो आपसे पूछे जा रहा है आप पढ़ाई में क्या कर रहे हैं, आपने कहा हम डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, फिर वो पूछ रहा है डिफरेंशिएशन में क्या कर रहा है, आप जवाब दे रहे हैं exercise 5.3 कर रहे हैं, ना वो कुछ कर रहा है ना आप कुछ कर रहे हैं, आप दोनों ही एक दूसरे का टाइम बर्बाद कर रहे हो। इसलिए मोबाइल को लिमिटेड यूज करना चाहिए, डाटा बंद करके आप उपयोग में लाएं, डाटा को ज़्यादातर समय बंद करें, जब जरूर, जरूर, जरूरी हो तब आप खोलें। अब हम देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, ई की पावर x प्लस ई की power x square and so on e की पावर x की पावर 5। इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो हम क्या लिखेंगे, d y by d x D upon d x e की पावर एक्स ई की power x square and and so on e की पावर एक्स की पावर फाइव। ई की पावर एक्स का differentiation d by d x of e की power x plus d by d x of e की power x square and and so on d by d x of e की पावर एक्स उसकी पावर फाइव। तो ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स होगा, ई की पावर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स स्क्वायर होगा, साथ में आएगा d by d x of x square and so on e की पावर एक्स की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स की पावर फाइव होगा और साथ में आएगा d by d x of x की पावर फाइव। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ई की पावर एक्स, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है तो इसको हम लिख देंगे two x x square and and so on five x की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन क्या होगा, एक्स की फाइव एक्स की पावर फोर ई की पावर एक्स की पावर फाइव। ये इसका क्या हुआ, सिंपल डिफरेंशिएशन हो गया। बहुत आसान सा क्वेश्चन था। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है y equal to under root of e की पावर रूट एक्स। इसका हम डिफरेंशिएशन करने जाएंगे तो हम लिखेंगे d y by d x d upon d x e root x. अब रूट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, one upon two root x, तो ये जाएगा वन अपॉन टू रूट ई की पावर रूट एक्स, साथ में आएगा d by d x of e की पावर रूट एक्स। ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स होता है तो ये हो जाएगा ई की power root x upon two root e की पावर रूट एक्स, और ई की पावर एक्स का चूंकि हो गया, यहाँ पे बचा क्या, d by d x of root x. चूंकि रूट एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर रूट एक्स, टू ई की पावर रूट एक्स और रूट एक्स का क्या होगा, one upon two root x. इसको हम सॉल्व करके लिख देंगे तो ये फाइनली आएगा ई की power root x, two two जा फोर, और इसको साथ में लिख सकते हैं रूट एक्स और ई की पावर ई रूट एक्स। इससे ज़्यादा करने की इसको आवश्यकता नहीं है। तो मैं आपको ये बता रहा था कि आप मोबाइल से अपने आप को कैसे बचाएं। तो जिन लोगों का आपको अगर लगता है कि आज के दिन आपके पास बहुत ज़रूरी मैसेज आने वाले हैं, काम के मैसेज आने वाले हैं, तो आप डाटा खोलें और एक निश्चित समय निर्धारित कर लें कि इस समय पे हम मोबाइल का उपयोग करेंगे और इस समय पे हम मोबाइल का डाटा ऑन करेंगे। आपकी पढ़ाई से ज़रूरी, छात्र जीवन में अध्ययन से ज़रूरी कोई भी काम मेरे हिसाब से नहीं होता है। विद्यार्थी की में विद्यार्थी के लिए सबसे जो बड़ा गुण है वो क्या है, विद्या का अध्ययन है। क्योंकि विद्या से विनय की प्राप्ति होती है, विनय से पात्रता मिलती है, पात्रता से जो है आपको धन प्राप्त होता है। और आप तो समझदार हैं, ये जानते ही हैं कि आज के समय में धन से ही सारे सुख मिलते हैं। अगर आपके पास धन नहीं होगा तो अच्छा मोबाइल नहीं होगा और आप बैलेंस नहीं डलवा पाएंगे, तो सीधी सी बात है आप क्या करेंगे। डिफरेंस, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, y equal to log log x differentiating with respect to x। इसका हम डिफरेंशिएशन करेंगे, क्या मिला, d y by d x d upon d x log log x। Log x का डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स होता है तो ये क्या हो जाएगा log x d by d x of ये क्या हो गया आपका Log x. Log x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन एक्स, तो ये हो गया लॉग एक्स और लॉग एक्स का क्या हो गया, वन अपॉन एक्स। तो इसको हम क्रम से लिख देंगे d by d x equal to क्या मिला, वन अपॉन एक्स, और ये क्या मिल गया, लॉग एक्स। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है y equal to cos x upon log x. इसमें हम जानते हैं हमें क्या करना होगा, डिवीजन फार्मूला लगाना होगा। तो d y by d x d upon d x cos x upon log x. अब हम इसमें डिवीजन फार्मूला लगाएंगे तो सेकंड फंक्शन का whole square, second function differentiation of first function minus first function और डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड फंक्शन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉग एक्स, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन आप जानते हैं क्या होगा, माइनस का साइन एक्स माइनस ये क्या हो गया आपका कॉस एक्स, और लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, वन अपॉन एक्स, और ये क्या हो गया लॉग एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ पे हम चाहें तो एलसीएम लेंगे और माइनस कॉमन ले लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, x log x sine x minus cos x upon log x का होल स्क्वायर, और ये नीचे एक्स आ जाएगा। इसके अलावा इस क्वेश्चन में कुछ भी करने की आपको आवश्यकता नहीं है। हमारा जो आज का लास्ट क्वेश्चन है वो है y equal to cos log x plus e की पावर x। तो यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, d by by d x d upon d x cos log x plus e की पावर x। Cos x का डिफ्रेंशिएशन हम जानते हैं क्या होता है, माइनस साइन, और यहाँ पे हो जाएगा लॉग एक्स प्लस ई की पावर x। लेकिन अभी हम साथ में किसका करेंगे, d by d x of log x plus e की पावर x। तो ये क्या मिल गया हमें, माइनस का sine log x plus e की पावर x। Log x का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, वन अपॉन एक्स, और x ई की पावर x का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, ई की पावर x। यही इस क्वेश्चन का क्या होगा, सॉल्यूशन होगा। तो मैं आपको ये बता रहा था कि आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें, जो आपके जीवन के डिस्ट्रैक्शन हैं उनसे दूर हों और मेरे वीडियो को देखते रहें। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय विश्वनाथ।